दोस्तों अगर वाकई में वीडियो एडिटिंग सीखना चाहते हो तो आज का ये वीडियो जो है वो पूरा का पूरा देखो, अदरवाइज आप वीडियो को अभी के अभी छोड़कर जा सकते हो। लेकिन अगर आप सीखना चाहते हो तो आप पूरा का पूरा ये वीडियो देखो। आज की इस वीडियो में आप अपने फ़ोन से एडिटिंग करना अच्छे तरीके से सीख जाएंगे। दोस्तों हमारे साथ होता क्या है कि हम लोग जब वीडियो की एडिटिंग करनी होती है तो हमें लैपटॉप की या फिर कंप्यूटर की ज़रूरत होती है, लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि कैसे आप अच्छे तरीके से अपने फ़ोन में ही वीडियो को एडिट कर पाएंगे। तो दोस्तों mobile se video को edit करने के लिए सबसे पहले हमें जो चीज़ चाहिए वो है एक mobile एप्लीकेशन। एक एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करनी पड़ेगी जिसकी मदद से ही आप वीडियो की एडिटिंग को कर सकते हैं। वो एप्लीकेशन आपको सिंपली प्ले स्टोर पे भी मिल जाएगी, लेकिन अगर आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करते हो तो उसमें वाटरमार्क मिलेगी। तो आपको क्या करना है, सिंपली आप ये जो वीडियो देख रहे हो आपको सिंपली इस वीडियो के टाइटल पे क्लिक करना है, ठीक है। टाइटल पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे ऐप लिंक दिख रहा होगा, आप इस पर जैसे ही क्लिक करोगे आप चले जाओगे हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पे और वहाँ से सिंपली आप उस ऐप को डाउनलोड कर लो। उसमें दोस्तों आपको फ़ायदा ये होने वाला है कि आपको किसी भी तरह का वाटरमार्क आपको देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। एक और साथ ही साथ दोस्तों एक काम कर देना, यहाँ वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है। आप, आपने अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ से सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके चैनल को यहाँ सब्सक्राइब करके और इस बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लेना, ताकि जैसे ही कोई New Video अपलोड करूँ सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल सके। चलिए दोस्तों अब हम चलते हैं मेन काम के ऊपर। तो दोस्तों इस एप्लीकेशन का नाम है kinemaster। इसकी डाउनलोड इसको कैसे करना है वो तो मैंने आपको बता दिया। अब चलते हैं इसके फीचर्स के ओर। तो इस ऐप को आप सबसे पहले जैसे ही ओपन करोगे तो आपको न्यू प्रोजेक्ट आएगा, आप इस पर टैप कर लो। उसके बाद आप वीडियो की यहाँ पे साइज़ आपको मिल जाएगी, तो साइज़ आपको जो भी जिस भी साइज़ में आपको बनाना है वो सेलेक्ट करके यहाँ क्रिएट के ऊपर आप सिंपली क्लिक कर दो। आप यहाँ पे आ चुके हैं। अब mobile के इंटरफेस जो है वो कुछ इस तरीके से ओपन होता है। तो इसके बाद हमें एक वीडियो को लेना होगा, तो हम यहाँ से एक वीडियो फुटेज को ले लेते हैं। तो हमने यहाँ से एग्जाम्पल के तौर पे ये वीडियो को ले लिया। अब इसमें मैं आपको बता दूं कि करना क्या है। देखो नॉर्मली जो सेटिंग्स होती है वो तो आपको पता ही होगा कि मान लो जैसे देखो इस वीडियो में अगर लेफ़्ट साइड से कट करना है या फिर देखो इस पर आप क्लिक करोगे तो आपके सामने इधर बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे, ठीक है। आप इस पर क्लिक करो, अब देखो ऑप्शन आ गया। तो मान के चलो कि ये जो कटिंग वाला है इधर से अगर आपको कट करना है, मतलब लेफ़्ट साइड का अगर कट कर देना है तो आप ट्रिम लेफ्ट कर दोगे तो इधर से कट जाएगा, ठीक है। अगर राइट साइड का कट करना है तो ट्रिम राइट करना होगा। स्प्लिट एक ऑप्शन आता है कि मान के चलो कि ये वीडियो मेरी चाहिए, इसी ये, ये जो गैपिंग के बीच में कोई नई वीडियो हमें डालनी है तो यहाँ बीच में कट चाहिए होगा, तो उसके लिए आप यहाँ स्प्लिट का जो थर्ड ऑप्शन आप देख रहे हो आप इस पर क्लिक करो। अब आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये दोनों वीडियो अलग अलग हो चुकी है यहाँ से, तो इस बीच में आप कुछ भी यहाँ पे ला सकते हो, ठीक है। अब और चीज़ देख लो, यहाँ पे आप क्लिक कर लो अब और आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है मिक्सर का। मिक्सर में आप ऑडियो की सेटिंग कर सकते हो, स्पीड आप यहाँ पे बढ़ा घटा सकते हो वीडियो की, जो भी जैसी भी आपकी चाहिए। यहाँ पे रिवर्स एक ऑप्शन आता है, रिवर्स आप करोगे तो इधर का उधर वीडियो हो जाएगा।
तो उसके बाद यहाँ आता है पैन एंड जूम। तो यहाँ से भी आप ये क्या होगा ना कि वीडियो जूम, जूम इन और जूम आउट करने का यहाँ पे ऑप्शन है पैन एंड जूम में। आप यहाँ रोटेट एंड मिररिंग देख रहे हो, तो इसमें आप कर क्या सकते हो कि ये, ये इधर का इधर कर हो जाएगा, ये मिररिंग हो गया, अप डाउन यहाँ से हो सकता है। अगर आपको वीडियो को रोटेट करना है तो आप इधर से ये ऐसे रोटेट कर सकते हो, ये ऑप्शन हो गया। अब यहाँ पे फ़िल्टर में आप वीडियो के ऊपर कोई भी फ़िल्टर लगा सकते हो। एडजस्टमेंट ये सबसे इंपॉर्टेंट है। वीडियो के मान के चलो कि सेटिंग में अगर आपको ब्राइटनेस किसी में कम ज़्यादा होती है तो आप यहाँ एडजस्टमेंट पे जाके और सारे की यहाँ से सेटिंग मिला सकते हो। देख सकते हो ब्राइटनेस, कॉन्ट्रास्ट, सैचुरेशन, बहुत सारे आपको ऑप्शन मिल जा रहे हैं कलर ग्रेडिंग के। सारा करने के बाद यहाँ आप अप्लाई टू ऑल पे जैसे ही करोगे तो आपके वीडियो पे ये सारा सेटिंग अप्लाई हो जाएगा। उसके बाद आता है क्लिप ग्राफिक्स। इसमें आपको बहुत सारे इफेक्ट मिल जाते हैं, आप कोई सा भी इफेक्ट यहाँ पे डाल सकते हो। देखो इस पे मैंने जैसे ही क्लिक किया, ये देखो एक इफेक्ट चल गया यहाँ से। सेकंड पे मैं जाता हूँ, ये मैं अगर करके ट्राई करता हूँ तो आप देख सकते हो कुछ इस तरह के इफेक्ट आ रही है। ये ऐसे ही करके यहाँ पे आप ये कर सकते हो। अब इसमें और सारे भी इफेक्ट्स आप ला सकते हो, वो मैं आपको बता देता हूँ कैसे। यहाँ से देख लो एक विंटेज का ऑप्शन है, विंटेज में आप क्लिक करते हो तो ये चारों ओर से ऐसे ब्लैक हो जाएगा। मतलब बहुत सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। अब मान के चलो एक और काम कभी-कभी क्या करना होता है ना कि वीडियो में जो हमारी ऑडियो है वो चाहिए होती है हमें नीचे, यानी कि अलग करना होता है, तो एक्सट्रैक्ट ऑडियो आपको एक ऑप्शन मिलता है, आप इस पर क्लिक करोगे, आप देख सकते हो वीडियो अलग हो गया, यहाँ पे ऑडियो इसकी अलग हो गई। ठीक है, तो मैं इसे फ़िलहाल अभी बैक कर लेता हूँ। अब और, और सारी चीज़ें आप देख लो यहाँ पे। अब ये सारा जब दोस्तों चलाओगे ना तो धीरे-धीरे आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेगी। हर चीज़ को तो मैं कवर नहीं कर सकता, वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। ठीक है, यहाँ पे ये हो गया। अब मान के चलो दोस्तों इसमें और सारी भी अगर आपको ये चाहिए वीडियो फुटेज आप डालना चाहते हो तो आप यहाँ मीडिया में जाके आप और सारी भी फुटेज को डाल सकते हो। एक और चीज़ आपको यहाँ पे देखो साइड में जितने सारे ऑप्शंस होते हैं, ऑडियो में से आप ऑडियो को ले सकते हैं। ऑडियो में आपको यहाँ सॉन्ग्स से मिलेगा, सॉन्ग्स में जा-, जाओगे तो आप अपनी गैलरी के किसी भी सॉन्ग को यहाँ से इसमें डाल सकते हो। नीचे में यहाँ रिकॉर्डिंग का भी ऑप्शन मिल जाता है हमें। आप इस पे जब क्लिक करोगे तो यहाँ भी आपको कैमरा और कैम कॉर्डर ये रिकॉर्डिंग चालू हो जाएगी यहाँ से। तो हम इसे छोड़ते हैं। लेयर दोस्तों एक मतलब बहुत ही कमाल की सेटिंग है इसमें, लेयर नाम की जो है, आप लेयर पे क्लिक करते हो ना तो देखो इसमें आपको बहुत सारे सेटिंग्स मिलते हैं। Media effect, sticker, text and writing, यानी कि वीडियो के ऊपर अगर कुछ आपको डालना है तो आप लेयर की मदद से कर सकते हैं। ये जो इफेक्ट आ रहा है फिलहाल मैं इसे यहाँ से बैक करके ख़त्म कर देता हूँ। ये दोस्तों अगर कोई भी चीज़ अगर आप करते हो ना यहाँ पे, मान लो वो गलती से हो गया और आपको बैक जाना है, तो ये देखो यहाँ पे जो ऑप्शन है ना ये बैक का है, और ये वाला जो ऑप्शन है यानी कि गलती से बैक चले गए, एक स्टेप आगे जाना है, तो ये मतलब अंडो और रेडो इसको बोलते हैं। तो ये यहाँ से हो गया। अब मैं चलता हूँ लेयर पे। लेयर पे आपको क्लिक किया मैंने, आप यहाँ मीडिया पे देख सकते हो, मीडिया पे क्लिक कर लो। और कई बार हमें क्या होता है ना कि ग्रीन स्क्रीन का यूज करना होता है अपने फुटेज में, तो ग्रीन स्क्रीन के लिए यहाँ पे मान लो सेलेक्ट कर लो, ये मैंने ग्रीन स्क्रीन डाउनलोड करके रखा है पहले से है यहाँ पे, तो ये तो ग्रीन स्क्रीन अभी शो नहीं हो रहा है, लेकिन यहाँ से मुझे चाहिए। तो अब मैं वीडियो पे क्लिक करता हूँ, ट्रिम एंड स्प्लिट पे स्प्लिट कर लिया, इधर वाले फुटेज को मैं यहाँ से डिलीट मार देता हूँ। अब देखो ये हो गया ग्रीन स्क्रीन। अब मुझे ये ग्रीन बैकग्राउंड जो है यहाँ से हटा देना है, तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ आप नीचे जाते हो तो आपको ऑप्शन मिल जाता है क्रोमा की। क्रोमा की को आप इनेबल करो। अब यहाँ पे कुछ नहीं हुआ, रीजन बिहाइंड दिस कि यहाँ पे देख सकते हो की कलर एक ऑप्शन है, यहाँ पे रेड है, तो आप इस पर क्लिक करके यहाँ पे ग्रीन पे क्लिक कर लो और टिक करो। अब देखो कि यहाँ से ग्रीन स्क्रीन गायब हो चुका है। अब इसकी सेटिंग भी आप थोड़ी सी यहाँ से मिला सकते हो, यहाँ से मैं इसे जूम करके और यहाँ पे फिट कर देता हूँ, ठीक है। तो ये हो गया यहाँ पे। अब यहाँ से आप प्ले करके चेक कर सकते हो कि हमारी फुटेज जो है वो कैसी चल रही है। तो ऐसे करके दोस्तों आप एक बहुत ही बेहतरीन वीडियो एडिटिंग कर सकते हो। लेयर पे आप जाओगे फिर आपको यहाँ पे और भी ऑप्शंस मिल जाते हैं, एफएक्स यहाँ पे इफेक्ट्स आपको मिल जाएंगे, स्टिकर, टेक्स्ट एंड राइटिंग, तो ये सब तो आप नॉर्मली कर लोगे। अब इसके एक्सपोर्ट की अब मैं आपको बता दूं कि एक्सपोर्ट आप कैसे कर सकते हो। देखो इतना तो हो गया, मान के चलो कि हमारी वीडियो जो है वो यहाँ तक में रेडी हो गई। मैं इसे यहाँ से कट कर लेता हूँ, ठीक है, स्प्लिट कर लिया, इसको मैं यहाँ से डिलीट कर लेता हूँ। तो इतनी जो वीडियो है हमारी, मान के चलो ये वीडियो हमारी एडिट हो चुकी। तो यहाँ पे अब देखो कॉर्नर में आपको एक ऑप्शन मिल रहा है, आप इस पर सिंपली क्लिक करो। अब आ गई हमारी एक्सपोर्ट सेटिंग यहाँ पे। तो आप यहाँ पे फोर के का भी ऑप्शन आपको मिल, मिलता है, यहाँ पे क्यू एच डी मिलता है, एफ एच डी मिलता है, यानी टेन एटी पी तो खैर हमारे लिए इनफ है। यहाँ पे आप देख सकते हो क्वालिटी को आप यहाँ से बढ़ा घटा सकते हो, जितने भी आप चाहो तो इतना मैं बढ़ा लेता हूँ। और यहाँ सेव एज वीडियो पे आप क्लिक कर लो। अब यहाँ से एक्सपोर्ट होके आपके गैलरी में ये वीडियो सेव हो जाएगी, यानी कि एक वीडियो कंप्लीट तरीके से आपने एडिटिंग कर लिया। दोस्तों अगर आपको किसी भी तरह की दिक्कत होती है इस वीडियो को एडिट करने में तो आप नीचे कमेंट में हमसे पूछ सकते हैं, मैं आपको कोशिश करूंगा कि मैं आपको रिप्लाई करके उसका आंसर दे पाऊँ। तो कैसा लगा दोस्तों ये वीडियो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों एक बार फिर से मैं आपको याद दिला दूं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं दोस्तों बहुत ही जल्द एक नए धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you दोस्तों, थैंक यू सो मच।